और जैसे अपना फिंगर लगाते हैं तुरंत अनलॉक हो जाता है। आपके पास है Poco M six plus five G phone, उस फ़ोन में मेरी तरह in display fingerprint lock लगाना चाहते हो तो कैसे लगाओगे? लेकिन दोस्तों जैसे कि आपको पता है साइड माउंटेड fingerprint है, यहाँ पे जैसे साइड में लगाते हैं ऑन हो जाता है। डिस्प्ले पर लगाना है तो एक theme की मदद से आप लगा पाओगे। लोगों को ऐसा लगेगा कि डिस्प्ले पे है, इन डिस्प्ले है, लेकिन वो एक theme रहेगा, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट ये दोस्तों इन डिस्प्ले ही रहेगा, लगाओगे तभी ओपन होगा। अब कैसे वर्क करता है चलिए मैं आपको बताता हूँ। अगर आपकी इच्छा है तो आप यूज कर सकते हो, नहीं तो दोस्तों आप video को स्किप भी कर सकते हो, ठीक है। तो इसके लिए करना क्या है, सिंपली आप दोस्तों आप अपने फ़ोन में देख लीजिएगा, एक theme के नाम से एप्लीकेशन होगा, उस पर क्लिक करना है। और जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे सर्च बार का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ पे दोस्तों आपको एक कीवर्ड लिखना है, सी बड़ी बनाना है, डबल ओ, ठीक है। यहाँ पे देखोगे कूल एक्स इस प्रकार से लिखोगे, फिर लिखना यहाँ पे यू और आई इस प्रकार से, ठीक है, देख लीजिएगा। और फिर सर्च करना है, जैसे सर्च करोगे ये वाला यहाँ पे आ जाएगा theme, इसी पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखोगे इन डिस्प्ले दिखा रहा है। अब यहाँ पे दोस्तों डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, ठीक है, जहाँ पे अप्लाई आ रहा है डाउनलोड आएगा, डाउनलोड पे क्लिक करोगे तुरंत डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद में अप्लाई कस्टमाइज का ऑप्शन आएगा, तो अप्लाई नहीं करना है, कस्टमाइज पे क्लिक करना है। और ये सारे टिक लगे होंगे आपके फ़ोन में, सभी टिक इस प्रकार से हटाना है, सिर्फ लॉक स्क्रीन वाला लगे रहने देना है, ठीक है। उसके बाद में अप्लाई कर देना है, ठीक है। और जैसे अप्लाई कर दोगे सीधा यहाँ से दोस्तों अब यहाँ से आपको बैक जाना है, ठीक है। और जैसे बैक जाओगे थोड़ा सा यहाँ पे लोडिंग लेगा, ठीक है। और फिर यहाँ पे दोस्तों आप अपने बटन को इस प्रकार से दबाओगे, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों देखोगे ये हमारा इन डिस्प्ले लगा है। और जैसे दोस्तों यहाँ पे देखोगे हम अपना फिंगर लगाते हैं तुरंत अनलॉक हो जाता है। एक बार फिर से दिखा दें, यहाँ पे दोस्तों देखोगे लगा है और जैसे अपना फिंगर लगाएंगे तुरंत अनलॉक हो जाएगा। तो ये दोस्तों बेसिकली ये वर्क कैसे करता है, आप अपने फ़ोन में सिंपली फेस लॉक को लगा लीजिएगा, ठीक है। तो ये दोस्तों साइड माउंटेड fingerprint तो है ही, लेकिन फेस से ये कनेक्ट रहता है। यहाँ पे दोस्तों देखोगे ये फेस हमारा तुरंत यहाँ पे देख लेता है, आप देखोगे फेस देख लेता है और जैसे अपना फिंगर लगाते हैं तुरंत अनलॉक हो जाता है। तो लोगों को ऐसा लगता है कि ये इन डिस्प्ले है, लेकिन ये फेस से कनेक्ट रहेगा। अगर फेस लॉक नहीं लगाओगे तो उतना अच्छा वर्क नहीं करेगा। आ, अगर फेस लगा होगा तो कोई दूसरा व्यक्ति खोल नहीं पाएगा।